फर्स्ट अल्टरसवन प्रेगनेंसी में आपको कब करना चीए? अल्टरसवन के जरीए आपका फेटस की एकज़र्ट लोकेशन फर्स्ट अल्टरसवन से आप पहली बार आपकी होने वाली बेबी की हार्ट बिट को सुन सकती है गाइस प्रेगनेंसी में की जाने वाली हार एक अल्टरसाउन की महत तो आपको समझना बहुत जरूरी होता है जो आपको इग्नॉर या मिस नहीं करना चीए डे टू डे आपडेट रहने से आपका प्रेगनेंसी जाननी को आसन करने में सयोग मिलती है इसलिए डॉक्टर आपको टाइम टू टाइम आप और आपका बेबी की सुवस्त और विकास की अलाग अलाग इन्फोर्मेशन पता करने के लिए अल्टरसाउन रिकोमेंड करती है आज का विडियो में आप लोग जान पाएंगे प्रेगनेंसी में फर्स्ट आल्टरसाउन कब और क्यू करना चीए और इसका क्या क्या फाइदा है ये स्टेप नमबर आउन पे बात करते हैं फर्स्ट आल्टरसाउन प्रेगनेंसी में आपको कब करना चीए गाइस pregnancy की first ultrasound आपकी last period date LMP प्रेगनेंसी शुरू होने की 6 week से लेकर 9 week के अंदर किया जाता है और यह ultrasound का नाम है ultrasound dating scan या इसको pregnancy confirmation scan भी कहा जाता है दोस्तो आप बत करती है step number two की यह first ultrasound आपको क्यों करना चीए गाईस ये आल्टरसाउन के जरीए आपका फेटस की exact location भुरुन कहाँ पर ठेहरी है और भुरुन की इस्तिती आपका uterus की अंदर सई जगाँ पर है कि नहीं ये आल्टरसाउन के जरीए सई information डॉक्टर को पता हो जाता है ताकि कोई problem होने पर डॉक्टर सई decision ले पाए Guys आप जानते हैं ए fully step number 3 की बारे में pregnancy में first ultrasound की क्या क्या फाइदा है दोस्तों first ultrasound से आप पहली बार आपकी होने वाली baby की heartbeat को सुन सकती है क्यूँकि इस दोरं fetus की धरकन, fetal heart rate धरकना शुरू हो जाती है और ये ultrasound के जरीए आपको पता चल जाएगा आपका fetus में baby single है या twins और इसके जरीए आपका delivery की exactly date भी निधरन किया जाता है आपकी pregnancy history और baby की development की हिसब से Your queries, guys आप लोग सोच रहे होंगे pregnancy में हार एक ultrasound करना जरूरी है? मेरा answer है yes Guys, ultrasound से up to date रहने से आपका pregnancy happy और healthy हो जाता है और आप खुशी-खुशी pregnancy को complete कर सकते है Guys, मिलते है ultrasound की next episode में, thank you for watching